हालो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो फूर्ट सा फिटनेस आज आपड़े बना विश्यू सरगवा बटेटानू शाक तो एकदम टेस्टी चटा के दार रसा वालू काठिया वाडी स्टेल थी आज शाक एकदम सरस बने छे आज शाक ने तमें गर्मा गरम रोटली के पराटा साथ खासो तु बोवज टेस्टी लाक्षे तो चालो बनाव ये घरमा बत्तानू फेवरेट बनी जाई एव टेस्टी सरगवा बटेटानू शाक रेसेपीगा में तो विडियो ने लाइक कर जो शेर कर जो अने आवाच नवा विडियो माटे मारी चैनल ने सब्सक्राइब कर ज अ रिते सरगवानी छाल काडी लेवानी उपरती थोड़ी थोड़ी छाल काडिया पछी आ रिते आपड़े सरगवाने मेडियो म साइज ना टुकरामा कट करी लेश्ट। तो इ 관से तमे जै शको में शारी रिते एक संग ने करी र yay दीचे बिल्कुल आज रिते पढ़े बत्ती सिंग ने कटकरीले ये હावे इंया मैं शरगवानी सिंगनी साथे एक मीडियम साइज नु बटाको लिदू छे बटाका नी छालकाडी अन्यारीते मैंने चिप्सना शेप मां कटकरीली दू छे हवे इन्या मैं सरगवानी सिंगनी साथे एक मिडियम साइज नू बटाको लिदू छे बटाकानी छालकाडी अना रिते मैंने चिप्सना शेप मा कट करीली दू छे तो हवे आपड़े सरगवा अने बटाकाने बाफी लेश्रू तो आरीते आपड़े जे समारेलों सरगवा छे एनै कुकर्मा उमेरि देश्रू अने साथे सरागवाडू बे एटलुए माँ पाणी उमेर्वानू छे तो अटधा कप जेटलू मैह यह पाणी लिदू छे अने आ रिते सरगवाने आपड़े कुकर मा उमेरिया पची आपड़े जे बटाकु समारी ने राख्यू छे एना रिते कोई वाटकामा राखी देशू जेथी एपण एकदम सरस बफाई जाई अने एमा आपड़े एकथी बै टेबल्स पुन्जेटलू पाणी उमेरि हवे आपड़े कुकर नू ढाकन बन करी मेडियम गैस फर सरगवा आने बटाकाने बै विसल करी लेशू तो बै विसल थाई गई पची में कुकर नू प्रेशर एनी जात्तेज पूरु थवा दिदू हत्तू अहिए तमे जोई शकोच आपड़े शरगवो एकदम सरस तो हवे आपड़े शाक बनावा माटे ग्रेवी तैयार करेशू तो याँ शाक नी ग्रेवी बनावा माटे मैं मिक्षर जार लिदू छे एमा एक मोटी साइज नू टामेटू एक मोटी साइज नी डूंगली एक इंच आदून नो टुकडो अने बै लिला मर्चा लिधा छ बिल्कुल पाणि उमेरिया वगर आनी अपड़े प्योरी बनाविले शू तो टामेटा डूंगली नी प्योरी थाई चाई एटला आपड़ेक पेन माँ चार टेबल्स पूंजेटलू तेल गरम करवा मुकेशू एकदम सरस तेल गरम थाई एटले एक टीस पूंजेटली र लसन नी सुकी चटनी उमेरिशू तो पाथी साथ कड़ी जेटला लसन ने 18 टेबल्स पूंजेटला लाल मर्चो पाउडर साथे मेखांडी अन्या रिते चटनी बनाविले दी चे चटनी ने आपड़े सारी रिते तेल साथे मिक्स करी लेए अने हवे एग्या एक टेबल्स पूंजेटलो चणानो लोटो मेरीशू चणाना लोटने तेल साथे एकदम सारी रिते मिक्स करीशू थोड़ो चणानो लोट सरगवाना साक्माओ मिरवाथी स्वात्तो शारो लागेत छे पन ग्रेवी एकदम सरस काट्टी बने छे तो एक थी ब्य मिनिट चणानो लोट आ टेबल स्पून जेटलू धाना जीरू पाउडर, और दा टेबल स्पून जेटलू लाल मर्चू पाउडरू में रिश्यू, अने साथ हे आपड़े एक टीस्पून करता थोडू वधारे अत्वास्वात प्रमाणे नमकों मेरी देश्यू, मसालाने एकदम सारी रिते मिक्स कर करी लेए, तो आपड़े आगल लसर्नी चटनी उमेरी छे, एटले में आया लाल मर्चू थोडू ओच्छू उमेरी उच्छे, लाल मर्चू तमे तमारी पसंद प्रमाणे वधारे के ओच्छू करी शको छो, आरिते मसालाने बराब्बर मिक्स करिया पच्छी, हवे आपड टामेटा डुंगली नी प्योरी उमेरी देश्चू, आने नेकदम सारी रिते मिक्स करी लेश्चू, तो रिते सरस तेल साथे डुंगली टामेटा नी प्योरी ने मिक्स करी, एक थी 2 मिनिट माटे थवा देश्चू, अत्वा सरस तेल छुट्टू पडे तिया सुदी एने थवा देवानी तो लगबग 2-3-8 मिनिट जिटलो समय थायो छे अने तमे जोई शको छो ग्रेवी मा थी सरस आरिते तेल छुट्टू पडवा मंडियो छे आरिते सरस तमने उपर नी साइट तेल देखावा मंडे एटले आपड़ामा जे बाफेला सरगवो अने बटाका राख्या छे एने उमेरी देशु तो आपड़े जे सरगवो अने बटाका बाफिया एमा जे थोडू पाणी हतु एज पाणी आपड़े आग्रेवी मा यूस करी लेशु केमके आ पाणीमा भरपूर मात्रामा पोशक तत्वो होई छे तो आज पाणी साथे आपणामा सरगवो उमेरी देशु अने साथे आपड़े बटेटा उमेरी देशु अने हवे एकदम सारो खट्टो मिठो शाकने स्वाद अपपामाटे बै टेबल स्पुन्जेटलो में इया गोल्ड लिदो छे आ साथे थोड़ी खटाश माटे अड़दा लिम्बूनो रसो मेरी देशु हवे आपड़े एकदम सारी रिते साक ने मिक्स करी लेशु तो सरगवानी सिं्ग टूटे नए ए रिते एकदम हलवा हाथे साक ने मिक्स करवानू तो इहां तमे जो ही शको चो थोड़ी जवारमा आपणों शाक एकदम सरस मिक्स थाई गएुछे हवे या शाकने 1-2 मिनिट मा आटे थवा देश्चू, थोड़ी ग्रेवी उकड़े तिया सुदी एने थवा देवानू तो लगबग 2-3 मिनिट मा तमें जोई शकोचो ओपरनी साइट थोड़ू थोड़ू तेल देखावा मंडियू छे अने सरस आपणी ग्रेवी थिक थाई गई छे तो आ स्टेज पर थोड़ी जिनी समारेली कोथ मीरू मेरी रिश्यू गैसनी फ्लेम ने बन करी देश्यू अने आ साकने अपणे गर्मा गरम सव करी देश्यू तो तमे आ शाकने पूरी पराठा की गर्मा गरम फुल का रोटली के भात खीचडी साथे खासो तो बुवच ट वीडियो माटे मारी चैनल ने सब्सक्राइब कर जो फरी मलईसू एक नवी रेसिपी साथे त्यान सुधी थैंक्स पर वाचिंग